ब्रेड हमारे ब्रेकफास्ट का और बच्चों के टिफ़िन का बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा बन चुका है। तो क्यों ना इस ब्रेड को हम हेल्दी तरीके से घर पे बनाएँ जिससे हमें खाने में या बच्चों को देने में हिचकिचाहट ना हो। दो सिंपल स्टेप्स में आप ये ब्रेड घर पे बना सकते हैं और गेहूँ के आटे की जगह आप इसमें मल्टीग्रेन आटा भी यूज़ कर सकते हैं। तो है ना मज़ेदार रेसिपी। इस रेसिपी को देख के जब आप ब्रेड बनाएँगे तो पहली बार में आपका ब्रेड जो है वो बेकरी जैसा बनेगा, लगेगा ही नहीं कि आपने इसे घर पे बेक किया है। सिंपल रेसिपी है, बनाना बहुत आसान है और ये एक हेल्दियर ऑप्शन है।
तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं।
ब्रेड बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बर्तन में आधा कप गुनगुना पानी ले लेंगे। हल्का गर्म पानी यूज़ करें इसमें। फिर हम इसमें दो छोटी चम्मच चीनी डाल देंगे। सारा मेज़रमेंट मेजरिंग स्पून से ही करें। अब हम इसमें ईस्ट डाल देंगे। तो यहाँ पे आपको 2.5 टीस्पून यानी ढाई छोटी चम्मच ईस्ट का इस्तेमाल करना है। ईस्ट आप एक्टिव या ड्राई जो भी यूज़ करें, उसके पीछे जो इंस्ट्रक्शन है उसे पढ़ के इस्तेमाल करें। तो यहाँ पे इसे गुनगुने पानी में थोड़े से चीनी के साथ ऐसे डाल दें। मेज़रमेंट आपको ध्यान रखना है, तीन कप गेहूँ के आटा के लिए ढाई छोटी चम्मच ईस्ट। इसे एक बार हल्के हाथों मिक्स करें और ढक के पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दें। इसे आपको अच्छे से कवर करना है। तो यहाँ पे पंद्रह मिनट के लिए हम छोड़ देंगे इसे एक्टिव करने के लिए। पंद्रह मिनट बाद हम देखेंगे कि यहाँ पे ईस्ट जो है वो एक्टिव हो गया है, मतलब फूल के ना पूरा झाग जैसे ऐसे दिखने लगेगा ये पानी के ऊपर। इसे आपको ऐसे देख के समझ में आ जाएगा कि ईस्ट हमारा पूरा एक्टिव है। अब हम इसमें डाल देंगे गेहूं का आटा। तो तीन कप यहाँ पे गेहूं का आटा डाल देती हूँ मैं। साथ में ही थोड़ा सा नमक डाल दे। तो यहाँ पे डेढ़ छोटी चम्मच मैंने नमक डाला। इसके बाद आपको इसमें थोड़ा सा तेल डालना है। तो दो छोटी चम्मच आप इसमें Cooking oil डाल दें जो आप खाते हैं। सरसों का तेल का यूज़ ना करें, रिफाइन ऑयल या फिर पीनट ऑयल आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद इन सबको अच्छे से मिला दें और जैसे ही सारी चीज़ें अच्छे से मिल जाएगी हम इसमें पानी डाल के इसे गूंद लेंगे। तो इसे गूंदने के लिए आपको नॉर्मल पानी का ही इस्तेमाल करना है, ठंडा या गर्म नहीं। जब आप ईस्ट को एक्टिव करेंगे ना, अगर वो पानी में झाग नहीं बनता है तो आप उसके आगे का प्रोसेस नहीं करें, क्योंकि अगर ईस्ट एक्टिव नहीं हुआ तो आपका ब्रेड जो है वो फूलेगा नहीं। हमें ना इसे अच्छे से बस मिक्स करके इसका एक सॉफ्ट डो बना लेना है। ये देखिए, इसे मारना नहीं है, बस अच्छे से मिला ले, थोड़ा सा स्मूथ कर ले और उसके बाद क्या करेंगे कि यहाँ पे इसे ऐसे उल्टा फोल्ड कर देंगे। ये देखिए, हमें इस डो को रखना है फूलने के लिए। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे ना, इसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगा के ऊपर की लेयर को स्मूथ कर देंगे। ये देखिए ऐसे। और इसके बाद आप इसे अच्छे से सील कर दें, मतलब अच्छे से ढक दें। या तो आप यहाँ पे क्लिंग फिल्म का यूज़ करें या फिर ऐसे आप इसे फॉइल पेपर से भी अच्छी तरह कवर कर सकते हैं। अब हम इसे दो घंटे के लिए रख देंगे ताकि डो हमारा फूल जाए। दो घंटे बाद हम देखेंगे यहाँ पे कि हमारा जो ये डो है वो दुगना हो गया है, जितना हमने रखा था उसे दुगना।
तो हम यहाँ पे इसे पंच करके इसके अंदर का जो एयर बबल है वो निकाल देंगे और इसके बाद हम इसे वापस एक बार गूंदेंगे। तो हमें इसे दो बार राइज़ होने के लिए रखना है, यानी फूलने के लिए रखना है। तो एक बार तो हमने ऑलरेडी इसे कर लिया है, अब दूसरी बार जो बेकिंग ट्रे है ना उसी में आपको इसे राइज़ करना है। तो मैंने इसके अंदर थोड़ा सा ऐसे तेल लगा दिया ताकि जब ये राइज़ हो या बेक हो तो यहाँ पे इसमें चिपके नहीं। तो यहाँ पे ये अच्छी तरह ग्रीज हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, इस डो में थोड़ा सा तेल डालेंगे ताकि जब हम इसे मिक्स करें तो ये हाथों पे चिपके नहीं। ये देखिए। और इसके बाद इसे रोलिंग बोर्ड पे डाल के और इसे ऐसे हल्के हाथों रोल करके और इसे बेलन से रोल कर लेंगे। तो यहाँ पे आपको सूखा आटा मैदा कुछ भी नहीं लगाना है, हमने इसके ऊपर ऑयल लगाया है जिसे ये चिपकेगा नहीं और ये आसानी से ऐसे रोल भी हो जाएगा। तो आप इसे ऐसे चौकोन में रोल कर ले, जितना बड़ा आपका बेकिंग ट्रे है ना उसके हिसाब से आपको इसे रोल करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे इसे थोड़ा लंबाई में किया है। तो हमें इसे फोल्ड करना है। तो यहाँ पे एक साइड से आप इसे ऐसे फोल्ड करें और उसके बाद टिन के हिसाब से आप इसका मेज़रमेंट ले लें। ये देखिए एकदम एक ही बार आप इसे फोल्ड करें और इसके बाद जो आपका बेकिंग ट्रे है उसके अंदर आप इसे रख के देख लें। अगर ये छोटा बड़ा हो रहा है तो आप हल्के हाथों से इसे आगे पीछे से प्रेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए जो बेकिंग ट्रे है उसका आधा डो दिख रहा है। तो हम क्या करेंगे, वापस इसे ढक देंगे और इसके बाद सेकंड प्रूफिंग के लिए हमें इसे एक घंटा ही रखना है, दो घंटा नहीं रखना है। एक घंटे बाद जब आप फॉइल पेपर हटाएंगे ना तो ये डो जो है वो फूल के डबल हो जाता है। ये देखिए, तो केक टिन के आधा डो था और ये फूल के पूरा दुगना हो गया है, यानी केक टिन के बाहर आ गया है। तो यहाँ पे डो हमारा अच्छे से फर्मेंट हो गया है। तब हम इसे बेक करेंगे। इसे हमें 200 डिग्री पे 30 मिनट के लिए बेक करना है। ध्यान रहे अवन जो है वो प्रीहीटेड होना चाहिए। तो मैंने 10 मिनट के लिए 200 डिग्री पे इसे प्रीहीट किया था। इसके बाद ये बेकिंग ट्रे डाल दिया। 30 मिनट्स का टाइमर लगा दे और टेम्परेचर 200 डिग्री। रॉड जो है वो ऊपर नीचे दोनों का ऑन रहना चाहिए। 15 मिनट बाद हम क्या करेंगे कि यहाँ पे अवन को एक बार खोलेंगे और ऐसे ट्रे को निकाल के ब्रेड के ऊपर थोड़ा सा बटर लगा देंगे। बटर की जगह आप इसके ऊपर मिल्क भी लगा सकते हैं, उससे इसके ऊपर का जो टेक्सचर है वो डार्क कलर का होता है। लेकिन यहाँ पे brown bread खुद ही डार्क होता है, तो इसके ऊपर मैं सजेस्ट करूँगी कि आप मिल्क नहीं लगाएं, बटर लगाएं। बटर लगाने से ब्रेड के ऊपर का जो टेक्सचर है वो थोड़ा सा सॉफ्ट रहता है इन कंपैरिजन ऑफ मिल्क। तो यहाँ पे हम वापस इसे अवन में रख देंगे और 30 मिनट तक पूरा इसे बेक करेंगे। 30 मिनट्स होते ही हम यहाँ पे अवन को बंद करके इसे निकाल लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो ब्रेड के ऊपर का कलर है वो एकदम बढ़िया आया है। ये देखिए। अगर आपको इस ब्रेड को और ज़्यादा डार्क करना है, क्रिस्पी करना है, तो आप इसे 10 मिनट और पका सकते हैं, जैसा कि मैंने बताया। तो 30 मिनट्स की जगह आप इसे 40 मिनट्स बेक करें। तो यहाँ पे ब्रेड हमारा अच्छे से बेक हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे अवन से निकाल के और इसके ऊपर थोड़ा सा बटर लगा देंगे। बटर लगाना इसके ऊपर ऑप्शनल है। अब हम एक गीला कपड़ा इसके ऊपर ऐसे रख देंगे और इसे हम 4 से 5 घंटे के लिए छोड़ देंगे ताकि ब्रेड जो है वो अच्छे से सेट हो जाए।
ब्रेड को पूरी अच्छी तरह ठंडा हो जाने दो, उसके बाद ही आप इसे अनमोल्ड करें। तो यहाँ पे मैं इसे ना एक घंटे बाद ही निकाल रही हूँ, आप कम से कम चार घंटा रहने दें, उसके बाद निकालें। तो यहाँ पे किनारों को ऐसे स्क्रैच करके हम इसे फ्लिप कर लेंगे। तो इस वाले टिन में हमने बटर पेपर नहीं लगाया, बस ऑयल से ग्रीस किया था। और यहाँ पे जब मैं इसे फ्लिप करूँगी, यहाँ पे टैप टैप निकलो बाबा, तो ये हमारा ब्रेड जो है वो ये देखिए कितना बढ़िया दिख रहा है ना। हर तरफ से कलर भी बढ़िया है और एकदम परफेक्टली बेक हुआ है चारों तरफ से। और जब आप इसे ऐसे प्रेस करेंगे तो ये सॉफ्ट भी बहुत ज़्यादा है, है ना। तब हम इसे काट लेते हैं। तो यहाँ पे ब्रेड नाइफ़ है तो ब्रेड नाइफ़ से, नहीं तो नॉर्मल नाइफ़ से आप इसे कट कर लें। तो ब्रेड के स्लाइसेस आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से थिक या थिन रख सकते हैं। और यहाँ पे एक ब्रेड स्लाइस मैंने कट किया और ये देखिए अंदर का जो ब्रेड है वो कितना सही दिख रहा है, है ना। ये देखिए, ये साइड का और ये अंदर का। तो मैंने ये जो ब्रेड बनाया है वो गेहूँ के आटे से बनाया है, जो कि एक हेल्दियर ऑप्शन है। आप इसमें मल्टीग्रेन भी यूज़ कर सकते हैं, और नहीं तो अगर आपको दुकान जैसा टेक्सचर चाहिए तो आप मैदा यूज़ करें सेम प्रोसेस से। तो यहाँ पे इसी तरीके से सारे ब्रेड के स्लाइसेस को कट कर लें। तो ये हमारा हेल्दी और टेस्टी brown bread बन के तैयार हो गया है, जिसे हमने कितने सिंपल तरीके से बनाया है ना। एक बार डो बना के रख दे, दो घंटे बाद वापस गूंदे और उसके बाद रख दे। मतलब काम जो है वो पंद्रह बीस मिनट का ही है, बाकी जो काम है वो अवन का ही है, है ना, हमारा नहीं है। तो जालीदार परफेक्ट एकदम बेकरी जैसा ब्रेड आप घर पे बना सकते हैं और वो भी हेल्दियर तरीके से। तो यहाँ पे जो ब्रेड के स्लाइसेस है ना, इसमें जाली भी एकदम परफेक्ट आई है। ये देखिए, जैसे दुकान वाले ब्रेड में मिलता है ना, इसका मतलब हमारा ब्रेड जो है वो एकदम सही से बेक हुआ है और एकदम परफेक्ट मेज़रमेंट था। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की brown bread की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो आप इसे फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर ज़रूर करें।